अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम life cycle of moss के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। जैसा कि हम chapter diversity among plant study कर रहे थे, जिसमें हमने ऑलरेडी bryophyte का इंट्रोडक्शन कर लिया था, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स देख लिए थे। आज bryophytes के अंदर जो मॉस होते हैं उनका लाइफ साइकिल हम स्टडी करेंगे। तो इसी तरीके से लाइफ साइकिल होता है बाकी टाइप के bryophytes का भी। सो एज ए एग्जांपल हम स्टडी कर रहे हैं। सो लाइफ साइकिल जो होता है उसे हम अल्टरनेशन, प्लांट के अंदर alternation of generation भी बोलते हैं, क्योंकि प्लांट का जो लाइफ साइकिल होता है वो दो जनरेशन पर मुश्तमिल होता है, gametophyte और sporophyte, यानी दो जनरेशन दो फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा होता है। सम टाइम gametophyte जनरेशन हमें नज़र आती है, सम टाइम sporophyte जनरेशन नज़र आती है। मॉस के केस में दोनों जनरेशन नज़र आती हैं, लेकिन ज़्यादा जो नज़र आ रही होती है या ज़्यादा जो बड़ी होती है साइज़ में वो gametophyte जनरेशन होती है, और जो छोटी होती है साइज़ के अंदर और कम अपीयर होती है वो sporophyte जनरेशन होती है। इसके बरक्स अगर हम जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म्स को देखें और नॉन वेस्कुलर प्लांट्स को देखें, उनके अंदर हमें sporophyte जनरेशन वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही होती है। यानी जिम्नोस्पर्म या एंजियोस्पर्म का जो पूरा प्लांट है वो sporophyte जनरेशन है, और सीड के अंदर या फ्लावर के अंदर कुछ थोड़े से एरिया में हमें gametophyte जनरेशन नज़र आ रही होती है, बल्कि मोस्टली वो माइक्रोस्कोपिक होती है। सो उसकी तरफ बाद में आएंगे। पहले हम life cycle of moss यानी bryophyte का एक मेंबर है, फाइलम का एक मेंबर है, उसकी एक जनरल लाइफ साइकिल को देखते हैं। लाइफ साइकिल क्या होता है, यानी कैसे कोई ऑर्गेनिज्म अपनी नंबरिंग इंक्रीज़ कर रहा है या लाइफ साइकिल या जर्नी जो है लाइफ का वो मेंटेन कर रहा है। ओके, सो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। Let's suppose हमारे पास जो मॉस प्लांट है उसके स्पोर्स हैं, ठीक है। स्पोर्स दो टाइप के होंगे, यानी एक स्पोर जो है वो जर्मिनेट होके मेल gametophyte बनाएगा और एक स्पोर जर्मिनेट होके फीमेल gametophyte बनाएगा। सो यहाँ पर हमारे पास ये स्पोर आ गया, ठीक है, यानी ये स्पोर रिलीज़ हुए और ये स्पोर क्या हुआ, स्पोर जर्मिनेट हो रहा है, ठीक है। जब ये स्पोर जर्मिनेट हो रहा है तो इस तरीके से सेल की एक फिलामेंट सी बना देता है, और ये फिलामेंट वन सेल थिक होती है, यानी एक सेल की मोटाई जितनी ये फिलामेंट होती है और आहिस्ता आहिस्ता ये लंबी होती जाती है। सो इस स्ट्रक्चर को प्रोटोनिमेटा कहा जाता है। प्रोटोनिमेटा ये स्ट्रक्चर होती है one cell thick filament of bryophyte spore से जब जर्मिनेशन हो रही होती है तो वो प्रोटोनिमेटा कहलाती है। अब आप जानते होंगे कि स्पोर्स क्या होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, यानी क्रोमोसोम नंबर उसका हाफ होता है। सो यहाँ पर ये प्रोटोनिमेटा बन गया। प्रोटोनिमेटा को जैसी फेवरेबल एनवायरनमेंट मिलती है तो यहाँ पर कुछ सेल्स इस तरीके से नीचे को मूव करना शुरू कर देंगे और ये राइजाइड बना देंगे। राइजाइड क्या होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं जो इन्हें वाटर और न्यूट्रिएंट्स की एब्जॉर्प्शन में मदद देती हैं। और इस तरीके से ऊपर ऊपर वाली साइड पर बड सी निकल जाएगी, यानी कि प्लांट ग्रो होना शुरू हो जाएगा। और ये जो प्लांट ग्रो होगा ये gametophyte ग्रो होगा। सो यहाँ पर बड की प्रोडक्शन हो रही है और ये बड जो है फिर फर्दर कैसे ग्रो करती जाएगी by the process of mitosis, यानी कि क्रोमोसोम नंबर हाफ है तो अगर मियोसिस के ज़रिए ये अपनी ग्रोथ करेगा तो डेफिनेटली क्रोमोसोम नंबर मज़ीद हाफ हो जाएगा। सो क्रोमोसोम नंबर एन को मेंटेन रखने के लिए माइटोसिस के ज़रिए ये अपनी ग्रोथ करते रहते हैं। ओके, सो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये let's suppose egg spore जो है वो मेल gametophyte बन गया। अब जो मोस्ट प्लांट्स होते हैं उनमें gametophyte डिफरेंट होते हैं, मेल और फीमेल gametophyte सेपरेट प्लांट्स होते हैं। कुछ bryophytes के अंदर कुछ ऐसे भी हैं जिनके gametophyte एक ही होता है और एक ही प्लांट के ऊपर दोनों मेल और फीमेल ऑर्गन्स बन जाते हैं। बट मोस के केस के अंदर ये डिफरेंट होता है, मेल gametophyte अलग होता है, फीमेल gametophyte अलग होता है। मेल और फीमेल gametophyte का डिफरेंस क्या है अभी हम देखने वाले हैं। सो यहाँ पर ये जो प्लांट ग्रो कर गया कर गया है, let's suppose ये मेल gametophyte है और यहाँ पर दूसरे सपोज से जो प्लांट ग्रो कर गया है वो क्या है, फीमेल gametophyte है और ये अब हमें नज़र आने लग गया है। ठीक है, ओके, जो मेल gametophyte है उसके ऊपर एक स्ट्रक्चर या ऑर्गन बनेगा जो कि स्पर्म्स की प्रोडक्शन करेगा, क्योंकि मेल gametophyte है तो मेल के अंदर sperm प्रोड्यूस होते हैं। सो sperms की प्रोडक्शन करने वाला जो ऑर्गन होता है उसे एंथ्रीडिया कहा जाता है। एंथ्रीडिया की यहाँ पर फॉर्मेशन होगी मेल gametophyte के ऊपर। ठीक है, सो let's suppose यहाँ पर एंथ्रीडिया एक स्ट्रक्चर बन चुकी है, एक ऑर्गन बन चुका है जिसके अंदर अब स्पर्म्स बनेंगे। सो इस तरीके से स्पर्म्स बनते हैं। Sperm जब मैच्योर हो जाते हैं तो ये एंथ्रीडिया की जो वॉल ओपन होती है और ये sperm रिलीज़ हो जाते हैं। So here we have sperm और ये स्पर्म्स रिलीज़ हो जाते हैं। ओके, फीमेल gametophyte में अगर हम देखें तो फीमेल gametophyte के ऊपर एक और ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसे archegonium कहा जाता है और ये ऑर्गन इसके अंदर क्या होता है, एग की प्रोडक्शन होती है, एग बन रहा होता है। ठीक है, यहाँ पर एग बन चुका है। ओके, अब ये sperm जो है ये रिलीज़ करते हैं तो ये रिलीज़ करने के बाद ये sperm, जैसे कि bryophyte में हमने स्टडी किया था कि ये इनकी नेचर एम्फीबियस होती है, यानी इनके स्पर्म्स को वाटर की या मॉइस्चर की ज़रूरत होती है ताकि ये sperm ट्रैवल कर सके। सो इसका मतलब है इन स्पर्म्स के पास फ्लैजेला होता है, ये इस तरीके से ट्रैवल कर सकते हैं। सो ये स्पर्म्स मॉइस्चर को यूज़ करते हुए archegonium की तरफ ट्रेवल करते हैं। सो आर्चिगोनिया की तरफ जैसे ही आते हैं तो ये sperm, इनमें से कोई एक sperm archegonia के अंदर इंटर हो जाता है और ये sperm और एग आपस में मिल जाते हैं। सो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस हो जाता है। ये कहाँ पर हो रहा है, फीमेल gametophyte के archegonium के अंदर। अब मेल gametophyte का काम ख़त्म हो गया। ओके, अब फीमेल gametophyte के archegonium को अगर हम देखते हैं तो ये फर्दर जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है, मेल sperm और फीमेल एग मिल जाता है तो उससे क्या बनता है, zygote बनता है। अब दोनों के न्यूक्लियस फ्यूज़ हो चुके हैं तो अब ये जो जनरेशन है ये टू एन हो चुकी है। ठीक है, ये जनरेशन क्या हो चुकी है, टू एन हो चुकी है। ओके, सो, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि मॉस के अंदर जो gametophyte जनरेशन है वो डोमिनेंट ज़्यादा होती है, अपीयरेंस में ज़्यादा आपको नज़र आ रही होती है। sporophyte जो होती है वो डिपेंडेंट होती है। डिपेंडेंट कैसे होती है अभी हम देखने वाले हैं। ओके, zygote बन चुका है। अब ये zygote क्या करेगा, archegonium के अंदर ही ग्रो करना शुरू कर देगा। सो zygote इस तरीके से एक नीचे की तरफ स्ट्रक्चर बनाएगा जिसे फुट कहा जाएगा, और ये फुट से न्यूट्रिएंट्स वगैरह ले रहा होगा। कहाँ से ले रहा होगा? gametophyte से, क्योंकि आप जानते हैं ना ये archegonium कहाँ है, फीमेल gametophyte के ऊपर है। सो let's suppose यहाँ पर ये जब ग्रो करने लगेगा तो ये फूड कहाँ से लेगा, gametophyte से लेगा ना। ये एक न्यू स्ट्रक्चर बन रही है तो ये फूड कहाँ से लेगा, gametophyte से लेगा। सो जो फुट वाली स्ट्रक्चर है वो as a food serving structure होती है, फूड सर्व कर रही होती है, और इस तरीके से ऊपर एक डंडी से निकल रही होती है जिसे seta कहा जाता है, और seta के ऊपर फिर एक स्पोर स्पोरेंजियम बनता है, यानी एक सैक लाइक स्ट्रक्चर बनती है जिसके अंदर स्पोर्स ने बनना है। ओके, सो इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बन चुकी है। सो ये यहाँ पर जो आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, zygote से एम्ब्रियो बनेगा और ये एम्ब्रियो फिर इस तरीके से टूट जाएगा, ठीक है। एम्ब्रियो से फुट ग्रो होगा और ऊपर वाली जानिब seta की प्रोडक्शन होगी या seta की ग्रोथ होगी, प्रोडक्शन नहीं ग्रोथ होगी। तो यहाँ पर ये archegonium के अंदर हमारे पास एक छोटा सा sporophyte बन चुका है, ठीक है। अब sporophyte क्या होगा, ये डिवाइड होता रहेगा, बल्कि इसकी तरफ आगे हम आते हैं। यंग sporophyte बन चुका है। अब अगर हम इसे जूम करके देखें तो ये फुट आ गया, ये इसका seta आ गया और इसके ऊपर एक सैक लाइक स्ट्रक्चर बन चुकी है जिसे स्पोरेंजियम कहा जाता है। अब स्पोरेंजियम के अंदर क्या होता है, स्पोर्स की प्रोडक्शन होनी होती है। स्पोर्स की प्रोडक्शन कहाँ पर होती है, स्पोरेंजियम के अंदर कुछ सेल्स होते हैं जिन्हें स्पोरोसाइट्स कहा जाता है, जो कि डिप्लॉयड होते हैं। अब ये स्पोरोफाइट्स, स्पोरोसाइट्स सेल्स क्या करेंगे, ये डिवाइड होंगे by the process of meiosis. क्यों? क्योंकि इन्होंने हैप्लाइड स्पोर्स बनाने हैं। तो स्पोरोसाइट सेल डिवाइड होंगे by the process of meiosis और हैप्लाइड स्पोर्स बनते जाएंगे। तो यहाँ पर इनके अंदर स्पोर्स बनते जाएंगे। अब ये स्पोर्स क्या करेंगे, जैसे ही ये स्पोरेंजियम राइप होगा, बड़ा हो जाएगा, मेच्योर हो जाएगा, तो इनके अंदर जो स्पोर्स हैं वो रिलीज़ होंगे, फेवरेबल एनवायरनमेंट के अंदर रिलीज़ होंगे और दोबारा से ये साइकिल चलेगा। सो यहाँ पर यह हमने स्पोर को, स्पोरेंजियम को जूम कर लिया है। स्पोरेंजियम का जो टॉप पोर्शन है वो इस तरीके से उसके दंदाने से बने होते हैं और इसे पेरिस्टोम कहा जाता है। और ये मैच्योर स्पोरेंजियम है, ये फिर इस तरीके से पेरिस्टोम की कवरिंग जो है ये रप्चर हो जाती है और स्पोर्स रिलीज़ हो जाते हैं। ये डिस्पर्सल ऑफ स्पोर हो रहा है और ये स्पोर्स रिलीज़ होने के बाद अगेन से कुछ स्पोर्स मेल gametophyte बनाते हैं, कुछ फीमेल gametophyte बनाते हैं और इस तरीके से साइकिल दोबारा से चलता है। सो होपफुली यहाँ पर कोई चीज़ मैंने स्किप नहीं की। दोबारा से एक क्विक रिव्यू कर लेते हैं। आज के इस लेक्चर में हमने क्या स्टडी किया, life cycle of moss को स्टडी किया, जिसे हमने स्टार्ट किया स्पोर्स से।
स्पोर्स क्या करते हैं, प्रोटोनीमेटा बनाते हैं। प्रोटोनीमेटा से बड निकलता है, बड या तो मेल gametophyte में कन्वर्ट हो जाता है या फीमेल gametophyte में, ठीक है। अब मेल और फीमेल gametophyte दोनों प्रेजेंट होंगे तो मेल gametophyte के ऊपर जो आर्गन डेवलप होगा वो कौन सा होगा, एंथ्रीडिया होगा, जिसके अंदर स्पर्म्स की प्रोडक्शन होगी। और फीमेल gametophyte के ऊपर जो आर्गन डेवलप होगा वो क्या होगा, archegonium, जिसके अंदर एग बनेगा। अब मेल gametophyte के अंदर जो आर्ग जो स्पर्म्स बने हैं एंथ्रीडिया आर्गन के अंदर जो स्पर्म्स बने हैं उन्हें वाटर की ज़रूरत होती है ट्रैवल करने के लिए, और वो ट्रैवल करते हुए वाटर की मौजूदगी में archegonium की तरफ आते हैं। वहाँ पर एग, एग के साथ एग का sperm मिल जाता है, फर्टिलाइजेशन होती है, फर्टिलाइजेशन से zygote बनता है, zygote से फिर sporophyte जनरेशन निकलना शुरू करती है। sporophyte जनरेशन के तीन पार्ट्स होते हैं, फुट, seta और फिर ऊपर जो सैक बनता है जिसे स्पोरेंजियम कहा जाता है। और ये जो sporophyte जनरेशन होती है वो डिपेंडेंट होती है ऑन gametophyte, क्योंकि ये हमारे पास gametophyte है, इससे ये खुराक ले रही होती है, इसलिए ऐसे sporophyte जनरेशन को हम डिपेंडेंट बोलते हैं। और ये छोटी होती है हमें साइज़ में कंपेयर टू gametophyte जनरेशन, ये जनरेशन छोटी होती है। सो यहाँ पर स्पोरेंजियम के अंदर स्पोर्स बनते हैं। कहाँ से, कौ, कौन से सेल से स्पोर्स बनते हैं, स्पोरोसाइट सेल से, जो कि डिप्लॉयड होते हैं, जो मियोसिस के जरिए डिवाइड होकर स्पोर्स हैप्लॉइड स्पोर्स बनाते हैं। ये स्पोर्स जो हैं फिर दोबारा से डिस्पर्स होते हैं या रप्चर होने के बाद ये स्पोर्स निकलते हैं। स्पोरेंजियम के रप्चर होने के बाद ये स्पोर्स निकलते हैं और अगेन से ये साइकिल स्टार्ट होता है। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।